वो मेरे भाई को शहजादा बोलते हैं मैं उनको बताना चाहती हूँ ये शहजादे चार हजार किलोमीटर पैदल चले हैं कन्या कुमारी से कश्मीर तक आपकी समस्याओं को सुनने के लिए चले हैं मेरी बेहनों से मिले हैं मेरे भाईयों से मिले हैं किसानों से मिले हैं मजदूरों से मिले हैं और सबसे प्यार से मिलकर पूछा है कि तुम्हारे दिल में क्या मुश्किले हैं तुम्हारे जीवन में क्या समस्याओं हैं उनको हम घल कैसे कर सकते हैं और एक तरफ आपके शहिंशा नरिंदर मोदी जी, महलों में रहते हैं, आपने कभी टीवी पे उनका चेहरा देखा है, एक तम साफ सुत्रा सफेद कुरता एक दाग नहीं है धूल का, एक बाल इधर से उधर नहीं हो रहा है, वो कैसे समझ पाएंगे आपकी मजदूरी, आप कि खेती कैसे समझ पाएंगे, कैसे समझ पाएंगे कि आप किस दलदल में धसे हुए हो, किसानों के लिए नीती बनाते है, किसान अंदोलन करता है, लाखों किसान, चार किलो मीटर दूर उनके घर से, बैठते हैं, अंदोलन करते हैं, महीनों के लिए, उनकी बिजली काटी जाती है पाणी काटा जाता है 600 शहीद होते हैं किसान लेकिन वह चार किलो मिटर दूर चल के हमारे प्रधान मंत्री उनसे मिलने के लिए नहीं आते हैं जब उनको पता चलता है कि चुनाव आ रहा है और ये किसान अंदोलन कर रहे हैं हमें वोट नहीं मिलेगा तब चुनाओ के दो महीने पहले वो कानून बदल लेते हैं ये है उनकी कारिय शेली